आपकी अनुमती से आरम किया जाए आज जा संविधान दिवस है और आज जा संसत के परिसर में उस संविधान दिवस को सरकार द्वारा मनाया गया लेकिन पिछले शनिवार की रात को जिस तरह से संविधान की धजियां उड़ाई गई थी वो भारत के संविधाने का इतिहास में काले अक्षरों में दर्ज किया जाएगा महराष्टर के अवैद तरीके से बने मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री ने आज जा इस्तीफा सौंप दिया है हमें यह उमीद है कि राजपाल दलगत स्यासत से ऊपर उठकर राष्ट्रे स्वयम सेवक संग और भारती जनता पार्टी का नकाब उतार कर राजपाल का जो उत्तरदाय तो बनता है उसका निर्वाहन करेगा और जो महाविकास अगाड़ी है उसको तुरंत महराष्ट्र में सरकार बनाने का निर्वता देगा पर ये प्रक्त्रिया या या सिलसला यहां पे खत्म नहीं होता है ये सिलसला यहां पे शुरू होता है जिस तरह से पिछले पांच वर्ष में गैर संविधानिक तरीके से सरकारी तंत्र का दुरूपयोग करते हुए पैसे का दुरूपयोग करते हुए सत्ता का दुरूपयोग करते हुए विपक्षी सरकारों को एक के बाद एक शड्यंत्र के तहट गिराया गया या गिराने की कोशिश की गई और उसके उपर ये जो अमजी जामा पहनाने की कोशिश की गई जिसमें दुर्भाग्यपूर्ण वर्ष कुछ मीडिया के साथ ही भी जिम्मेदार हैं कि ये देश में कोई बहुत अद्बुत चानक्य निज़ी किर्यानुवित की जा रही है आज महराष्ट्र में उसके उपर एक कौमा लगा है जो शनिवार की रात का घटना क्रम है वो इतना शर्मनात है इतना निंद्दिये है कि उसकी जितनी भर्षना की जाए उत्ती कम है और घंबीर बात ये है और हम उम्मीद करेंगे कि उच्चतम न्याले इसकी तै में जाएगा यहराई से इसकी जांच करेगा कि राज़पाल को सरकार बनाने की भारती जन्ता पार्टी की और से और उनको जो एक सहयोगी मिल गए थे उनकी तरफ से चिट्थी किस समय दी गई राज़पाल ने किस समय उसको अपने संग्यान में लिया उसके उपर क्या application of mind हुई क्या वो समय था जब राज़पाल ने अपनी सिफारिश की राश्ट्रपती साशन हटाया जाए ग्रेम अंतराले को भीजी ग्रेम अंतराले में कौन से अधिकारी ने उस सिफारिश को संग्यान में लेते हुए उसके उपर कारवाई करके ग्रेमंतरी को भेजा वो क्या समय था जब ग्रेमंतरी ने वो सिफारिश प्रधान मंतरी को भीजी और जिस रूल ट्वेल्व ए का नारा ए का ट्रांजैक्शन अफ बिजनस रूल्स का इस्तिमाल किया गया क्या वो रूल ट्वेल भे इसलिए बना है कि आप आधी रात को या भोर सवेरे कानून का दुरुप्योग करते हुए अवैद करीके से सरकार बनाने की कोशिश करे और उससे जो ज्यादा गंभीर विशय है कि उस समय वो क्या समय था जब वो सिफारिश राष्टरपती को भेजी गए दिद दे प्रेज़देंट अप्लाइस माइन टुएट वोट वस अप्लिकेशन अव माइन विच वस दन और ये और वो क्या समय था जब महराष्टर के राजपाल को ये बताया गया कि आप की राष्टरपती साशन हटा लिया गया है और आप इन दोनों व्यक्तियों को दिन चड़ने से पहले शपत दिलाज दीजिए बहुत गंभीर बहुत गंभीर संविधानिक सवाल इस घटना करम से उपन होते हैं और ये भारत के माननिय राष्टरपती की जो कार गुजारी है उसको भी शक्त के घेरे में लेके आता है और ऐसा नहीं है कि उच्चतम जाले ने आज से पहले भारत के राष्टरपती का ऐसे परिपेक्ष में क्या भूमे का रही है उसको अपने संग्यान में नहीं लिया और उसके उपर बहुत गंभीर टिपणिया नहीं किये तो आज जो मौरल हाई ग्राउंड लेने की कोशिश कर रहे है कि हमने घोड़े खरीदे बेचे नहीं है तो अगर घोड़े खरीदने बेचने नहीं थे तो आधी रात को सरकार क्यों बनाई थी तो इसलिए सच की कभी न कभी जीत जरूर होती काट की हांडी दुबारा दुबारा नहीं चड़ती और इस सरकार का जो अहंकार है इंडिये भाज़पा सरकार का अहंकार है जो ये बिलकुल सरकार नशे में चूर है और ये समझती है कि सम्दधान को भारत के कानून को परंपराओं को सब को उठाके खिड़की से बाहर फेका जा सकता है सत्ता की ललक में आज उसके उपर रोक लगी और मैं अपनी बात सबाब करते हुए सिरफ इतना कहूंगा कि जल से जल राजपाल को अपने करतब्य का निर्वाहन करना चाहिए महाविकास अगाड़ी को निमंतरन देना चाहिए जिससे कि महाराश्टर में एक स्थाई सरकार जो महाराश्टर के लोगों की सेवा कर सके वो ऐसी सरकार बन सके करेंगा, तर ये रेपेत बेड्जिस्ट अजेश्टर के जाए लिए चाहिट्टिशन धी होटीटिश्य देड्यान तो श्याओ, अडर्पियू टेजिए वाट्य्टिश्याट्टिशन देडिश्ट्यं देडर्ट्यं वाट्यन चाहिए फट्य्टंक्यश् but the manner in which three days earlier on a Saturday night the Constitution was mutilated and totally thrown out of the window will be recorded in black letters in history. What has happened today is the first comma in the unrelenting, unscrupulous, completely unethical manner in which opposition governments have been toppled or have been sought to be toppled in the past five years by the NDA BJP Kafka. The question today is not that truth is won, truth has finally triumphed in Maharashtra. The larger question today is, and we do hope the Supreme Court would go into that, the manner in which the Constitution, rules, regulations, precedents, traditions were completely thrown to the winds when the governor acted in the most partisan manner possible. We do hope that the Supreme Court would look into the sequence of events. At what time did the BJP and their solitary ally approach the governor and submitted their offer that they are willing to form the government? What was the application of mind which took place in the governor's secretariat? At what point in time was a recommendation made to the Ministry of Home Affairs? Who in the Ministry of Home Affairs dealt with it? What were the reasons which were recorded on the file according satisfaction with the governor's report? At what time was that file put up to the home minister? Did the home minister apply his mind to the governor's report? At what time was it put up to the prime minister? Is it legally proper for the prime minister to be invoking rule 12 way of the transaction of and business rules in order to carry out a midnight coup steeped in chickenery in order to install a completely unconstitutional government? At what point in time did the prime minister's office send the file to the president? Who in the president's office dealt with it? Did the president apply his mind to the governor's report? For this entire sordid saga as it has played out has brought into serious question the role of even the president of India. And it is not that our courts earlier have not commented adversely on the role of the president in unfortunately similar circumstances. So therefore, those who seek the moral high ground, those who claim that they didn't indulge in horse trading, my question to them is very simple, then why did you form an illegal government in the first place? Wasn't it your intention that if you are in government, by some miracle, you will be able to abuse the authority which comes with being in government to break other political parties? So therefore, evil also comes with a time stamp. And today, the people of Maharashtra, the Shiv Sena NCP Congress legislators have established that they will not allow the constitution of India to be trampled underfoot. We do hope that the governor would draw the right lessons from this entire episode as it has played out and shed his RSS BJP cloak and appoint and invite the Mahavikasa Gadi to form a government in Maharashtra so that the people of Maharashtra can be given a stable government. Thank you. Thank you. The flow is all yours. Yes. What should you do to give to Maharashtra? Yes. Do you see? Yes. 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 देखिए परंपरा के अनुसार जिस तरह से ये सारा घटना करम के रियानमित हुआ है अगर राजपाल जो उनकी भूमे का रही है इस सारे प्रक्रिया में अगर उसके उपर चिंतन करें तो जरूर उनको इस्तीफा दे देना चाहिए लेकिन वह ऐसा करेंगे नहीं या जिए ख़्टोर इस अबेट नगर झाला सिर्क्रियार आटना I think events have overtaken the orders which were passed today in the morning and in fact it is the order which has really triggered this entire प्राजार के लिए प्रिम फेवसे हैं. टिरीफेश वे लिए और विए इन्हार शीज में वेत्व प्रिचाद, जो इन्हार के लिए ग्यूनिट्ब्र विए कि इन्हार मेंसें, वे उह लाद एक आप आर, टेंड लोंगेजार, वे फॉर्फोर्म हैं, the deputy chief minister, have resigned. And so, therefore, the government or the governor would not be out of order if he were to invite the Mahavikasa Gadi to form a government. But then again, that's a call which the governor should take. And in our respectful opinion, given that the process has become redundant, the governor should, should in the interest of stability and the people of Maharashtra, actually invite the Mahavikasa Gadi to form government and demonstrate their strength in the floor of the house. If that is all, thank you very much. I just need to go back to the house. Thank you for all your time. All right. Thank you. Thank you.